Hello everyone, welcome to Kavita Higher Edu.Classes. Student, Ugcnet exam December 2022 session के आंसर की और रिस्पॉन्स शीट दोनों रिलीज कर दी गई है। रिस्पॉन्स शीट को कैसे डाउनलोड करेंगे, आंसर की को कैसे डाउनलोड करेंगे और दोनों को कैसे मैच करेंगे, और किसी क्वेश्चन पे अगर आपको डाउट होता है तो आप कैसे चैलेंज करेंगे, ये फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको दी जाएगी। स्टूडेंट, क्वेश्चन को चैलेंज करने का जो डेट है आपका 23 मार्च से 25 मार्च को शाम के 8 बजे तक है और इसके लिए जो फीस आपको चार्ज लगेगी वो आपको उसके पेमेंट के लिए ग्यारह बज के पचास मिनट तक का टाइम दिया हुआ है 25 मार्च को। स्टूडेंट, एक क्वेश्चन के चार्ज के लिए आपको टू हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करने हैं। ये साइट दी हुई है, इस साइट पर जाके आपको साइट पे आपको क्लिक करना है और आंसर की को डाउनलोड करना है। आंसर की को कैसे डाउनलोड करेंगे, नेट के साइट पे जो लिंक को आप क्लिक करेंगे तो उससे एक नोटिफिकेशन आएगी, उसमें क्लिक करने पर इस तरह का पेज आपको ओपन किया आएगा और इसमें दो ऑप्शन है आपके, एक तो एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल के, दूसरा एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ, दोनों ही ऑप्शन से आप अपने आंसर की को देख सकते हैं। ये डेट ऑफ बर्थ के थ्रू मैंने खोला है। इस तरह से आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर देना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ देंगे, यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर देना है, इस जगह डेट ऑफ बर्थ डालना है, ये सिक्योरिटी पिन डालना है और यहाँ पर साइन इन करना है। तो फिर इसको साइन इन करने के बाद आपका आंसर की ओपन हो जाएगा, आप उसको डाउनलोड कर लेंगे। आपको अपने रिस्पॉन्स शीट को भी डाउनलोड करना है। रिस्पॉन्स शीट क्या होता है कि आपने जो तीन घंटे का एग्ज़ाम दिया है वो किस क्वेश्चन के लिए क्या आंसर आए आपने टिक करा है, उसको वो पूरे फुल पीडीएफ आपके सामने होगी कि आपने किस क्वेश्चन के लिए क्या आंसर पुट किया है, तो उसको आप डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद आप क्वेश्चन आईडी रिस्पॉन्स शीट को लेके बैठेंगे और आंसर की को लेके बैठेंगे, और पॉसिबल हो तो दो डिवाइस लेके बैठे। तो रिस्पॉन्स शीट में जो क्वेश्चन आईडी होगी वो फर्स्ट नंबर में जो होगी, कोई ज़रूरी नहीं है वो आंसर की के भी फर्स्ट नंबर में सेम क्वेश्चन आईडी हो। तो क्या करेंगे कि क्वेश्चन या तो रिस्पॉन्स शीट से शुरू करें या आंसर की के शुरू करें। फर्स्ट क्वेश्चन में जो क्वेश्चन आईडी होगा वो आंसर की के क्वेश्चन में उसके आईडी क्वेश्चन आईडी को ढूंढेंगे कि कहाँ पर वो क्वेश्चन आईडी है, और उस क्वेश्चन आईडी को करेक्ट आंसर का आईडी को देखेंगे। फिर रिस्पॉन्स शीट के आंसर शीट में आपने जो आंसर दिया है उसका आईडी क्या है और, और उसका करेक्ट आंसर का आईडी क्या है, दोनों को मैच करेंगे। अगर दोनों मैच हो जाती है तो आपके आंसर सही है, और अगर दोनों मैच नहीं होता है तो आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। इस तरह से आपको 150 क्वेश्चन के आईडी को मैच करना है।
तो गाइज इस तरह से आपको अपना स्कोर पता चल जाएगा कि आपको कितने 150 में कितने करेक्ट हो रहे हैं, कितने इनकरेक्ट हो रहे हैं। और अगर किसी क्वेश्चन में आपको ऐसा लगे कि आपका क्वेश्चन आंसर सही है लेकिन आंसर की के हिसाब से आपका गलत बता रहा है और आप अपने आंसर में फुल कॉन्फिडेंट हैं, तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। और चैलेंज करने के लिए भी उसी में आंसर की में ही ऑप्शन है, और लेकिन एक क्वेश्चन के लिए आपको 200 मार्क्स रुपीज़ जो है वो पेमेंट करने होंगे। और इसकी डेट आपकी 25 मार्च को 8 बजे तक आप चैलेंज कर सकते हैं और 25 मार्च को शाम के ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप इसकी पेमेंट कर सकते हैं। Okay guys, best of luck.